हाई आज देखेंगे प्रवाइड इंजेक्ट परवाइड इंजेक्ट आप देखें उससे कुछी जापकर समझनी पढ़ेगी जैसे कि मारे पास एक कॉमपनेंट है एक डाइप डाइप डॉट इसमें एक डेटा आप इसको डेटा कहिए स्टेट कहिए या फिर रियक्तिव चलते हैं लेकिन मैं इसको डेटा भी के लिए मानकर चलते हुआ हुआ है इसके बाद हमारे पास एक ओर कॉमपनेंट एक डॉट प्राप्स का यूज कर सकता है अगर प्राप्स के इसको पास करेंगे पास करेंगे परेंट से चालाएगा फिर चाइल्ड कमपनेट उस डेटा को यह नहीं की नेम जिसका विलिस होना में उसको यूज कर पाएगा अपने कॉमपनेट में यह हमने देखा हुआ बहुत ही डीटेल में और इसको हमने समझा वा अगर आपने नहीं देखा तो पहले इसको प्रॉप को देखिएगा उसके बाद इसको देखिए तो भी आपको समझ मैंगा वनर नहीं आएगा सो हमने यह पर बात कि कि पैरेंट चैल्ड का रिलेशन है पैरेंट है एप डॉट व्यू चाइल्ड है यूजर डॉट व्यू एक और चैल्ड है गैस्ट डॉट व्यू अगर पैरेंट का कोई भी डेटा है यूज करना चाहता है चाइल्ड तो प्रॉप के थ्रूँ यूज कर सकता है इसमें डायर्ट टू रिलेशन है पैरेंट चैल्ड का यह हमने समझा अभी इस हायरार्गी को थोड़ा सा चेंज करते हैं माले यहां पर पर एक कॉम्पनेंट है एप डॉट व्यू जिसमें य और यूजर डॉट व्यू का एक चाइल्ड है जो कि है यहां पैरेंट चाइल्ड का बन रहा है रिलेशनशिप अब इस केस में अगर मुझे डेटा यूज करना है तो कैसे करोंगा माले जी की डेटा मुझे यूजर डॉट व्यू में यूज करा तो यह बहुत ईजी है मैं नेम को पास कर दूंगा भारल तो मैंने इसमें डाल दिया तो यह यूजर डॉट व्यूमें चाहिए तो फिर क्या होगा बमेंग्र बाना नहीं ऑक है यूजर डॉट couple यूजर डॉट व्यूं नहीं है पैरेंट्चेड कर थे आरगा नहींगा तो हमारे पास option क्या बज़ता है हमारे पास option यह बज़ता है कि पहले app.view से पास किया जा user.view में और user.view का child है गेस्ट भी तो parent child का यहाँ पर रिलेशनाव को दिख रहा होगा अभी यह user.view इस data को यानि कि इस जो इसको प्रॉप के थूरू मिला data उसको एज प्रॉप पास कर सकता है अपने चैल्ड में आने की guest.view में यह हमारे पास एक option है अगर app.view का data guest.view use करना चाहता है उस case में इस तरफास आप इस तरीके से देखिए यह इस तरीके से है यह आपको समझे में आए कि यह parent हो गया इस data की आशकता ही नहीं थी वह कहीं उसको यूज नहीं कर रहा बट unnecessarily हमें उसको पास करना पड़ेगा यही एक तरीका है जिससे कि वह अपने चैल्ड में पास करेगा और guest.view app.view के data को यूज कर पाए तो अभी के लिए आपको दिख रहा हो कि यहां चलो कर देते हैं कोई issue नहीं है parent से child में चैल्ड से grandchild में चलाएगा तो app.view का data guest.view में यहां पर हम लोग इसको पास करते हुआ रहे है hierarchies यह हमारे पास option है और यह unnecessary है because user.view उस data का कोई use नहीं करने वाला है नहीं guest.view करेगा और नहीं guest1.view करेगा यूज करेगा कॉन guest2.view मगर फिर भी हमें उसे layer by layer पास करना पड़ रहा है फिर user.view के पर सब्डेटा आगया तो user.view guest.view को पास करेंगे तो आपके लिए प्राब्लम करेगा तो हमारे पास एक ऐसा तरीका होना चाहिए कि डारेक्टली एपट व्यू का जो भी डेटा है वह हम लोग की concept हम कहलाता है provide an inject यह हमें provide करेगा यह feature तो समझे माँ आ गया कि props का limitation क्या है और provide an inject हमें क्या provide कर रहा है यह दो चीज़ें आपके clear हो जाने चाहिए साथ में आपको यह भी component और जहां use करने वाला डेटा उसके बीच में काफी सारे component आ रहे हैं तो फिर उस जगह पर आपको provide an inject का use करना इसका use basically state management के लिए किया जाता है जो state हम लोग बनाते है रियक्टिव state बनाते हैं उसको manage करने के लिए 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 आता है इसके इसके अलबाद third-party packages भी होते हैं जैसे पीनिया हो गया तो उसका भी use करता है उसको बाद में देखेंगे इस course में मैंने इसको include नहीं किया है कभी एक separately हम लोग देख लेंगे but state management के लिए इसका use होता है अभी हम लोग देखेंगे कि provide an inject का use करके कैसे हमने जो भी समझा कि app.view का data कैसे guest 2.view म हमें use के जा सकता है वह हम लोग देखेंगे practically यहां पर मैं इतना बड़ा hierarchy नहीं बनागो और necessary हमारा code बढ़ा देगा हम लोग तीन ही रखेंगे यहां पास एक app.view रहेगा एक user.view रहेगा और guest.view रहेगा app.view का child रहेगा user और user का child रहेगा guest इसी सब समझाएगे पूरा hierarchy ठ लेकिन फिर हो data यूज कर पाएगा because of provide and inject concept तो यह लिए देखते हैं कि provide and inject क्या होता है provide inject is a way to pass data through the component tree without having to pass prop down manually at every level. every level में prop के तरीके से pass करने के बजाए आप अपने component tree में data को pass कर सकते हैं provide inject का user जो मैंने अभी आपको समझा है presentation में वह ही यहां पर theory में लिखा हुआ. in a typical view application data is passed top down via props. props का यूज करे हम top down इसको data को pass करते हैं कि parents से child में होता है but this can be cumbersome for certain type of props that are required by many components within an application तो बहुत तरह application के अगर एक ही data चाहिए और parent child के इस relation नहीं है उन दोन के बीच तो भी आपको problem होगा तो उस सीच को दूर करने के लिए हम लोग provide and inject का यहां पर यूज करने वाले है provide inject is a way to share value like these between components without having to explicitly pass a prop through every level of the tree तो हर एक component में पास करने के बजाए आप इसको जहा requirement or data का वहां पर आप यूज कर पाएंगे अगर आप concept लगाएंगे provide and inject apparent component can serve as a dependency provider for all its descendants parent component जो यहां पर होगा वह serve कर पाएगा data को यह act करेगा as a dependency provider अपने जितने बिसके descendants होंगे सभी के लिए any component in the descendant tree regardless of how deep it is can inject dependencies provided by component in its parent chain जो हमने अभी देखा एक chain बन रहा था component का तो चाहे वह जितना भी डीप हो जाए वह यूज कर पाएगा data को बढ़ी आसानी से वह हम लोग देखेंगा अभी कुछ देर में तो यहां पर हम लोग क्या देखने वाले है कि अकर इस तरीके से कुछ hierarchy रहता और हमें app.view का data गर guest2.view में यूज करना तो इसको में as a prop इस तरीके से लेबल बाई लेबल पास करना पड़ता है तब जाकर हम लोग इसको यूज कर पातें data को लेकिन अब आपको वैसा करने का शक्ता नहीं पड़ेगी because यहां पर हम लोग provide का use करने वाले हैं तो provide हम लोग लिखेंगे कहां पर जहां पर हमारा data रहता है वहां पर हम लोग provide लिखेंगे और inject हम लोग लिखेंगे वहां पर जहां पर हमारा data use होना है तो दो चीने ध्यान में रिखिए कि दो step है इसका पहले आपको provide करना पड़ेगा फिर आपको inject करना पड़ेगा provide कहां करना है जहां आपका data है वहां provide करना है inject कहां करना जहां आप उस data को use करना चाहते हैं वहां पर आपको इसको inject करना है तो यह साइज चीन ध्यान में रिखिए दो स्टेप पस ध्यान में रिखिए और देखिए कि कैसी syntax से किसरकिस का इस्तिमाल होता है थोड़ा सा ओर थियोरी देखते हैं प्रोवाइट के बारे में स्पेसिफिकली जानते हैं प्रोवाइड करने के लिए डेटा प्रोवाइड करने के लिए हमें प्रोवाइड फंक्शन का यूज़ करना पड़ता है इस फंक्शन इस तो प्रोवा बहुत सारा डेटा है तो आपको अलग अलग उसके लिए प्रवाइड भी लिखना पड़ेगा तो आप जितनी मर्जी उतनी बार प्रवाइड फंक्शन को कॉल कर सकते हैं यानि किसको लिख सकते हैं लेकिन इंजेक्शन की जो होता है वह आपका डिफरेंट होना चाहिए हर एक वेल्यू के लिए इसमें दो अर्गमेंट होते हैं इसको इंजेक्शन की कहते हैं विच कैन विए स्ट्रिंग हो सकता या फिर एक सेंबल हो सकता है इस तब को बता होगा सेंबल अगर आपने नहीं पढ़ाए यह 6 का कॉंसेप्ट है जावास्क्रिप्ट में इसेंबल त स्ट्रिंग ही लेकर चलेंगे सिंबल में आपको लाशन मताऊंगा इस इंजेक्शन की का क्या वेल्यू रहेगा इस की के लिए क्या वेल्यू रहेगा वह हम लोग सेंड अर्गमेंट में लिखते हैं तो वेल्यू कैन बी एनी टाइप इंक्लूदिंग रियक्टिव यह उनिक आपको लिखना है इंजेक्शन की इस इंजेक्शन की का यूज किया जाएगा इसको यूनिक रखने के लिए कहा जाता है इसका मतलब यह हुआ कि यह रिकमेंट किया जाता है कि जो mtation होगा यानि कि र्यक्टिव स्टेट अगर आपने कोई बना हुआ है तो अगर आप उसको मिड़ेट करते हैं तो उसको रखेंज करते हैं तो आप प्रोवाइडर के अंदर ही करें नहीं है तो यह एक सिंपल सा इसको भी आपको दिखा दूगा अभी बस थियोरी समझ करें तो इसको लिखते कैसे एक जैंपल देखिए हमने इंपोर्ट करना है पर पहले प्रवाइड को उसके बाद प्रवाइड हमने लिखा और नेम नेम यहां पर मेरा इंजेक्शन कि है और हमने एक विल्यू दिया है सोनम जो कि लिखा रहा है यहां पर एक एक और एक और एजेंपल में दिखा रहा हूं दूसरा इंपोर्ट रह प्रॉवाइड और फ्रॉम भीवाइड दोनों कोई नेपर हमने एक र ही एक रीक्टिव स्टेट बनाया रेंए और आप चाहें तो इस तरीक्री से लिखकर रेक्टिव स्टेट को भी पास का सकते हैं यहां पर इस चीज को हम लोग इंजेक्शन की कहते हैं नेम को इंजेक्शन की कहांगे और दूसरा जो इसका अर्गमेंट होता है उसको हम लोग प्रवाइड़ वेल्यू कहते हैं अब व आपर रॉसमी प्रवाइड और लाव टोट युर्वाइड उनुंट करने उसको हम लुग तो इंजेक्शन का यूज़ियु परवाइड वेल्यू इस रख अगर प्रवाइड वेल्यू अगर कोई रशे इस ऐस औ विल not be automatically unwrapped, unwrapped automatically नहीं होगा यह विद्यान में रिखिए, this allows the injector component to retain the reactivity connection to the provider component, मतलब यह unwrapped नहीं होता है, इसको जैसे reactivity connection जो होता है, वह बना वा रहता है, means जो value change होगा, वह आपको जहां जहां भी होगा, वहां महारा आपको change होकर देखने को मिलेगा, है तो हमने समझाब है, बहुत mutation का क्या काम होता है, इसका एक syntax देखिए पहले inject function है तो inject आपको लिखना है बेटन पैरेंथेजिस injection की लिखना होता है, फिर इसमें हम लोग default value देते हैं या फिर कोई factory function दे सकते हैं, कभी-कभी इसमें हमें एक और argument पास का निकाशकता पड़ती है true या false, वह आपको भी दिखाता है theoretically कि क्यों और कब करना है, the first argument is the injection की, injection की वही जो provider प्रोवाइड करते वक्त, injection की लिखता है वही injection की यहाँ पर देना है और उसी का value inject होगा आपकी इस component में, तो first argument आपका injection की होगा, the second argument is optional, second argument आपका optional है default value अगर देना चाहते हैं तो देजे, नहीं देना चाहते हैं तो मत देजे, the second argument is optional and is the default value to be used when no matching value was found, जब कोई भी injection की आपने लिखा अगर उसका कोई भी value नहीं है यानिकि वह injection की नहीं है तो उस case में जो value होगा वह value आपको देखने को मिलेगा यानिकि उसका वह value आपको वेपेज पर देखने को मिल जाएगा, it can also be a factory function to return value that are expensive to create a factory function भी लिख सकते हैं, if the default value is a function then false must be passed as the third argument, अगर हमारा function है, हमारा default value है वह अगर कोई function लिखते हैं आप तो उस case में आपको false वहा पर लिखना होता है to indicate that the function should be used as the value instead of the factory, इन सभी का मैं आपको example दिखाऊंगो, जो यहां पर देख रहे हैं, जितना समझ में आए, उतना कापी है, और जो समझ में नहीं आए, वह आपको धरे दरे practical में समझ में आ जाएगा, इसका syntax और example देख लेते हैं, example दिखाऊंगों directly मैं आपको import किया, inject इंपोर्ट करना है और यहां पर देखिए मैं नाम लिखा हुआ, और यहां पर इंजेक्ट लिखा और यहां पर injection की हमने लिखा है यह इंजेक्शन की किसी ने प्रवाइड किया होगा कहीं component से प्रवाइड लिखकर तो वह हमने यहां पर लिखका, इंजेक्शन की इसमें default value हमने नहीं दिया है यह इसका कोई value होगा वह value नाम में चलाएगा और उसका आप यूज कर पाएगा अपने इस component में कोई तरीके से अगर कोई आप कोई function है जो की default value रुटर्ण करा था आपको इसको इस तरीके से लिख सकते है नाम लिखका इक और और यहां इंजेक्शन की हमारा नेम है और यहां पर देख सकते हैं कि हमने एक function लिखखा है एरो फंक्शन पर दिया एरो दिया राहुल और कॉमा देकर आपको यह पर ट्रू लिखना है जिससे कि इसको समझ माएगा कि यह function return कर रहा है एक value जो कि हमारा यहां इस case में function जो function ही देना है तो उस case में आपको यहां पर बस फॉल्स लिखना होता है बाकि सारी चीजह आप देख रहे हैं कि हमने सीम लिखखा हुआ है तो यह एक function है यह return नहीं कर आपकी एक function है उसी तरीके से आप यहां पर factory दे सकते हैं कुछ इस तरीके से value लिखा equal inject की और यहां हमने यूज के मैप यह फिर कोई class होता है तो class instance class भी यहां पर लिख सकते हैं जैसे मैंने कोई class बना है सम्क्लास नाम से तो वह भी new के साथ आप यहां पर use कर सकते हैं तो अभी लोग जो कुछ भी theory देखा इतना हम लोग practical देखेंगे और उसके बाद आगे हम लोग discuss कि और जो भी concept रहघा उसके बारे में तो project क्रते है npm, i.in said, view और latest लिखें interface करते हैं और यह 미ली हिंब छेप्तर चल रहे भी cats31 और यहां पर interface करते जाना है और और यह सारे पैकेज़ इंस्टल करेगा जो करते हैं इसको नहीं करने वाला हुआ हुआ इसको नहीं कोपी करते हैं ठीक है तो यह हमारा होगा इसको क्या करेंगे अपना कुछ इस तरीके से डिफॉल्ट रहा है जो इसका अपना डिफॉल्ट होता है लोट हम यह चाहिए नहीं तुम्हों क्या करेंगे सिंप्ली यहां आते हैं src में components में और यह सारे चीज़ें में डिलीट कर दूँगा यहां से यहां तक यह सब कुछ रिलीट कर देता हूं और स्टार्टर में से एक चीमें कोपी कर लेता हूं यह जो हमारा आप के अंदर यह डेटा इसको क्या कोपी और इसमें पेस्ट कर करता हूं यहां सब करता हूं इसको किया सब तो गया भी कर दिया मैंने कोई नहीं हमारा component इसमें में से इसको हड़ा देते हैं विकास यह डिलीट कर चुके हम लोग इसका शुकर नहीं है अपना खुद का एक component में रैट क्लिक करते हैं new file इसका नाम लगते हैं user.js एक और आ बनाएंगे इसका नाम रखेंगे guest.view अभी इसमें हम लोग simple सा यह code इसको को भी पेस्ट करते हैं यहां भी पेस्ट करते हैं इसको सेव करते हैं अभी क्या होगा कि इसमें तीन ही में आपको दिखा रहा हूं याने कि पैरेंट चाल्ड ग्रेंट चाल्ड मनें आपको बताय आते हैं guest guest में आते हैं यहां पर और Icon लिखते हैं और इसमें लिख्का यह लिखखा सेव इससे को CHoPy कर करके यहां पर आते हैं पेस्ट किया और यहां पर लिख ईए हमारा भारे है समग अबρεί तक हुमने doinते काम अब्ने स्था इन में हृब्छा similar पेज में दीखते हैं इसको एप दीख रहा है यानि कि आप का चाल बने का कुछ यूजर और यूजर का चाल बने का कुछ डाट को रिलेशन नहीं होगा फिर भी हमें डेटा यूज करना है याद पर लिखता हूं है याप मैं इधा हुझ कर लेके इंपोर्ट बनेगा से यहां पर हमें Gary this अब मैं यहां पर दिखाए दूरए मने लेगे तो यह user के अंदर है guest यह याद रखिएगा और कोई भी चायल्ड का मपन्ट नहीं रहाएगा यहीं तक हम ने इसको रख्क हुआ है श्我不知道 Bailey और सब्सक्राइब यूजर अणर अगर उसको अजह कृष्ट से ऱ्काइब और से लिकाइब तो यह है हमारा इसमें पूरा फैमिली बना हुआ है पैरेंट चाइल्ड और ग्रांड चाइल्ड का यह अड़ा देते हैं इसका कोई काम नहीं है यहां से भी और यह अन्नेसेसरी एक लाइना में दिखेगा जो कि सही नहीं है क्यों दिखे भाई वो दिखना नहीं चाहिए मतलब वेच्टेज है तो यह मताती है हम लोग सब भी देखेंगे कि प्रॉप्स करते हैं तो क्या होता है और फिर हमें उसमें मैं आपको प्रवाइड इंजेक्ट इंप्लेमेंट करें दिखांगो तो आपको अच्छे समझ माया वही चीज जो हमने थेयोरी में समझा सेम मैं अपको प्रैक्टिकल में दिखाने वह रहा है थोड़ा समय आपको देना पड़ेगा विए तो आप भी दीजे और मिल कर सकते हैं यहां से में पास करना अब यह एक रियक्टिव डेटा भी हो सकता था और यहां पर लिखकर भी प्राप्स तो यहां पर मैं पास करता हूँ नेम लिखा और इसका नाम देव अने सोनव इसको सेव गया तो यह डेटा हमारा चलाएगा चाल में अने की इस यूजर में और यहां पर यूज कर सकते हैं अगर आप यूज करना चाहें तो यहां इसको यूज करूँ तो मैं इ सट्प्वार्ट के अंदर के देखता हूं यह हमारा नेम है, तो नेम ही आएगा, और हम को को यहां परあります संपली लिख्ट दें लिक नेम डिस्पेल होगे अंपर दिख जाएगा नेम मैं आपको दिखाता हूं, यूजर component के अंतर यूजर कमपनेट, उसपी इस में यूजर लिग दिया है, और यहां पर देखेंगे आपको इक स Cook करना पड़ेगा, डिखें णो आपको दिखाए दे रहा है ठीक है, यूजर डॉट वियू में आ गया यह डेटा बहुत अच्छी बात है अगर गेश्ट डॉट वियू में मुझे यह वाला प्रॉप यूज करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा हमारे पास तरीका यह है कि यहां से चुकी डेटा हमने यहां पास कर दिया हुआ है तो अब य यहां पर यहां पर यही डिफाइन करना है साथ में यहां पर हम लोग प्रॉप उसको यूज कर सकते हैं तो फो और यहां पर एक में लिए देता हूँ है अच्टू एच्टू एच्टू बहुत बढ़ा हो जाएगा नेम वेल्यू फ्रॉम एप यह एप से आ रहा है ध्यान रहा है कि यह डायेटली एप फॉला डेटा हम लोग एकसेस कर रहे हैं बस हमने इसको वाया यूजर एकसेस कर रह अच्टू करते हैं दूनों साथ साथ देगेगा तो मुझे क्या करना था मेरे रिक्वार्मेंट थी कि आप.view का जो भी यह डेटा है बहुत इक डेटा हो एक डेटा मुझे मांन कर चला कि यह डेटा तो यह डेटा मुझे यूजर घ्डॉच्ट करना था व्यूच्ट अब और यहां मुझे यह यह यूज ही नहीं करना था यहां यह यूज नहीं करना फिर भी मुझे यह पास करना पड़ा किऊंग कि यह दोनों प्रेंट चाल्ड है और डायरेक्टली केस्ट डॉट व्यू आप डॉट व्यू के डेटा को यूज नहीं कर सकते हैं लेकिन यह प्रॉब्लम करेगा जब इसका हाईरर्गी बढ़ा हो जाएगा जिसे मैं आपको पीपीटी में दिखाया हुआ तो यहां पर हमारे हमें बचाने के लिए आता है कौन प्रोवाइड और इंजेक्ट चलिए प्रोवाइड और इंजेक्ट का कॉंसेट में शुरू करते हैं अभी समझ मागा कि प्रॉप का क्या लिमिटेशन है अननेसेसरील हमें यहां पर पास करना पड़ है जबकि हम यहां नहीं लिखना होता है बलकि आप प्रोवाइड फंक्शन का यूज करेंगे तो इसके लिए पहले प्रोवाइड को इंपोर्ट करना पड़ेगा तो यह एपड़ व्यू में मैं कर रहा हूं अब ध्यान रखेगा फाइल नेम भी तीन फाइल में हम लोग काम कर रहे हैं इसक फंक्शन का पहले यूज करना प्रोवाइड और यहां पर इंजेक्शन की लिखेंगे इंजेक्शन की लिखते हैं नेम जह अपने प्रॉप का नाम लिखा तो वह यहां पर लिख दिया हुआ है उसके बाद इसका क्या वेल्यू रहेगा वह वैल्यू यहां पर आप provided data को आप की hierarchy में किसी भी comment में यूज कर सकते हैं चाहे हुआ user.view हो या फिर guest.view हो या एक parent-child relation नहीं भी हो फिर भी आप इसको यूज कर पाएंगे आपको layer by layer, label by label pass नहीं करना पड़ेगा यह data तो दिखने की कैसे तो यह हमारा आते हैं और यहाँ रहों इंजेक्ट का यूज करते हैं usta गिप Dalaj ने प्रवाइड के इंजेक्ट करेंगी इंजेक्ट विध injection की एसे करना प्ले इंजेक्ट पर अपको इंपोर्ट करना पड़ेगा तो मैंनों इसको इंपोर्ट कर लिया quickly और यहाँ पर आपको अपना मैं इंजेक्शन का नाम लिखना लिखने नाम क्या नेम कंडा यह जरा मैं इसके बाद आप यह रिटार्न करेगा आपको था इसको फोल्ड कर लेता हूं माली कि यहां पर आप वाहता है के हैं इसको नाम कर दीए तो यह हम यह पास आजाता है थो इंजेक्ट कैसे यूज करना है एक एच टू बनाते हैं और यहां पर नेम वेल्यू हम लोग यूज करें नेम वेल्यू फ्रॉम एप आप से यह वेल्यू आ रहा है सी इसलिए इस तरीके से लिखा हुआ से इसमें आपको शिया कैनाम सेयोत था यह यह इंजट की नेम वह हम यहां पर लिखा तो फोड़ीयू इस नाम में चला और इसको यह पर डिस्प्लेए Trustee है best ड़ा है से और अश्रॉन पर आते हैं ईसको रिफ्रेस्ट की झीए और कि नेम फॉम कर रहे थे ह। में फिर से बार-बार बोल रहा है आपको कि app.view और guest.view में कोई डारेक्ट parent चल्ड का relation नहीं मगर फिर भी हम लोग डेटा को अब access कर पा रहे हैं और इसमें user.view का कोई involvement नहीं यानि कि हमें ऐसा नहीं कि हमें इसका data पहले यहाँ पास करना पड़ रहा है इसको कमेंट कर देता हम पुलों के लिए कि आपको ऐसा ना लगे कि यहां से data आ रहा है यहां पर हम लोग यूज कर रहे हैं कि आप provide का और यहां से data pass होकर यहां आ रहा है इसा बिल्कुल भी नहीं है तो इसको refresh करते हैं और देखिया हमारा अभी डेटा सही तरीके से काम करें तो यह जड़ा ध्यान मा रिखिएगा यहां पर डिफॉल्ट वेल्यू भी दे सकते हैं तो मैं आपको दिखा देता हूं इसको कमेंट क करते हैं कोपी पेश्ट कर लेते हैं एक बारी करना था और यहां पर कमेंट आउट तो यहां पर अभी हमारा कोई डिफॉल्ट वेल्यू नहीं है यहां से अगर वेल्यू आ रहा है होना हम तो फिर बढ़िया वह हमें इंजेक्ट होगा और इसको डिस्प्लेय कर पाएं एक इसके लिए यानि कि यहां से करना भी पास करें फिर भी अपको कोई एरर ना है और अपको डिफॉल्ट वैल्यू रहे तो यहां से यहां से प्रियारेटी हाई रहेगी और इसको एक्नॉर कर दिया जाएगा मैं इसको सेव करने के बाद यहां पर रिफर्श कीजिए देखे जैसे इसको मैं कमेंट कर दूँगा अब यहां से नेम यह इस इन्यक्शन की के लिए कोई डेटा नहीं है तो उसकेस में राहूल डिफॉल्ट को यूज करेगा और आप देख पाएंगे कि आपको राहूल दिखने को मिलेकर नाही कोई वार्निंग है और डेटा भी हमें सही इक फंक्शन भी सकते हैं ध्राव मैंंगे फंक्शन लिख और यहां पर स्ट्रिंग्ग कर वा दिता हUNG है राहूल नाम से यहाँ से रिटर्न लेते हैं kept value अपको यहां पर यह ट्रूखना पढ़ता है जिससे की इसको समझ मांगे यह फंक्शन नहीं रिए है यहां से पास नहीं हो रहा है तो उसके समें यह फंक्शन करा राहूल देखने को मिलेगा इसको सेव करेंगे लेकिन अगर यहां से पास होता है इससे यह आ रहा है सोनम तो फिर यह सोनम को कंसिडर करेगा उसकी प्राइटी हाय रहती है उसको कमेंट रहता हूं वापस से और यहां पर आते हैं उसी तरीके से अगर आपको फंक्शन ही चाहिए एस वेल्यू तो फिर उसके लिए पको इसको करना पड़ेगा फाल्स तो उसको भी देख लीजिए यह पर इसको आपको दिखा देता हूं इसको मैंने फॉल्स किया तो फिर अभी क्या होगा अभी हमें यह पूरा का पूरा इसमें नेम में चलाएगा और आपने चली नेम को डिस्पले किया तो फंक्शन आपको यह पूरा को रहा इस ट्रींग तोर पर यह पर दिखने लएगा इसको सेव किया लगा ठीक है तो यह कुछ चीजें हैं अब ध्यान वारेखिए मैं इसको ट्रू कर देता हूं और यह हम लोग यहां तक रखते है स्ट्रींग देखा और फंक्शन देखा और यह सारी जान में देखिए तो यह मैं समझता हूं कि आपको समझे में आगया होगा फैक्ट्री वगरा आप आसानी से इसको कर पाएंगे अगर आपको करने का शक्ता पड़ती है तो अब इसमें देखिए कि मल्टिपल इंजेक् करते हैं मल्टिपल इंजेक्ट करेंगे जब मॉर्प का मल्टिपल प्रोवायड रहेगा तब तुम्हारे पास मालए चाहिए आप यहां पर लिख्खा हुआ है सेव किया और यहां पर आप देखेंगे आपको साने इसको रीफ्रेश किजिए कोई वार्निंग नहें मिलेग यह अभी एक और मैंने बताया था आपको थियोरी में कि आप मल्टिपल प्रोवाइड यहां पर यूज कर सकते हैं तो एक और प्रोवाइड हम लोग बनाते हैं और इसका जो की बनेगा इंजेक्शन की यह बनेगा मालेजिए एज हमने लिखका और इसका वेल्यू में चेंज इसको मैं इसतरी के से कर देता हूँ यहां पर SImpleी में कर देताहूं यह फ्रॉम आ याद रहे आप का डेटा है यह जो हम लोग गेस्ट डॉट व्यों में यूज कर रहे हैं और गेस्ट डॉट व्यों और डाइट को रिलेशन नहीं है इसको हमने रिफरेश की ज़िए कोई वर्णिंग नहीं वनाच यहां पर पर हमारा प्रॉबम कर रहा है इसको मैं कमेंट कर देता हूं इसको मुझे पहले ही करदेना चाहिए थैक्छी, भूल गया था, इसको प्रोवाइड करते हैं और यहां पर सिंप्ली यूसर को लिए दे पहले से किया हुआ है इसको सेव गया और इसको रिफ्रेश करते हैं अभी कोई नहीं नहीं तो बढ़िया ओके सो यह मैं भूल गया था करना इसको मुझे पहले कर देना चाहिए था कोई नहीं अभी हम देख लिए तो एक और हम लोग पास करते हैं और अब की बार हम लोग ए तरह लिखेंगा कि याँ फिर प्रोपर नाम नीव ने दिया अपने मर्जी से कुछ भी इंजेक्शन की लिख सखते और यहाँ पर आपको यहाँ पर एक ऑप्जेट् पास करेंगे, यह कुछ इस तरिके इस प्रेविशाचर प्रॉपर्पर्टी स्टार्टी है लेकर नेम और और फिर यहां पर view.js कर नाम मैं लिख दिया कॉमा देकर फिर एक और की लिखते हैं duration और यहां पर लिखते हैं six months यह फिर five months लिख देता हूं तो इसको कैसे इंजेट्ट करते हैं अब आपप मैंने object दिखा दिया तो आप यह अगर भी कर लिजेगा फिर area आप आप अब आप पॉप डेटा आप यहां पर वेली को तौरपर लिख सकते हैं अब को आप जिखाते हैं इंजेट कैसे करेंगे टारीका विए है बसको यहां पर लिखना है को दोनों जायों कर देता है मैंने लिख दिया अब चाहें अपर मर्जी से यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं यह बरने में यह नाम को पहला की बता दिए पासोट चलाता है अब लोगो और यहांब डाट्लि तो मैं पुरा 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 आपजेक्ट मिलाएगा घर as file के दिखाता हूं मैंने इसमें आप अ ही को कॉर्स आपज्यक्ट नहीं है यह कोर्स आपजेक्ट है मैस्क्या-क्या है इसमें इने और डियृसन तक यहलोमतिक है नेम और डियोरेशन देखने को आपको मिल आप इसको डी चुकिए एक अब्जेक्ट है तब इसको डी स्ट्रक्चर कर सकते हैं और करना चाहिए तो यहाँ पर इंजेक्ट करते वक्त यहाँ पर ऐसे लिखिए और यहाँ पर यहाँ पर इसको डी स्ट्रक्चर यहाँ पर कर सक कि जाकते हैं कोर्स नेम वेल्यू फ्राम और यहां पर हमारा यह डाटली डी स्ट्रक्चर्चर्ड है तो यहां पर लेक्ट नेम लिख सकते हैं उसी तरीके से यह कभी मैं कर देता हूँ यह और यहां पर एज नहीं था ना इसमरे दिन ता एक चेंज करता हूं नाम है duration यह लिखा और यहां पर नेम की जगह पर duration लिखना इसको सेव किया और बस इसमें यह डिस्ट्रिचर हो चुका है हमारा तो यह हमारा यहां पर चला है इसको सेव करने के बाद इसको refresh करेंगा देखिए आपको व्यू जैस दिखेगा नेम कोर्स का नाम और इस तरीके साब देखने को मिल जाता है तो यह मल्टिपल जब आप करते हैं उस केस में आपका होगा तो मैं यहां पर कमेंट तुमने लिखी दिया हो है मल्टिपल इंचेक्ट चलिए बहुत अचीव बात है यहां तक हमने इतना करता हूँ लोग करो यहां दो अब क्यक्त मेनद मैं करता हूँ थाप लग दीखेंगो यहां रीक्ट आको सको कैसे और अच्छे पर आये और इसको कमेंट कर देता हूँ कमेंट रहेगा इंच ज़रूरी नहीगन करना मगर फिर आपको वो बहुत सारा कोड़ना दीके एक साथ यसलिए मैं यापकर रहा हूँ तो प्रॉवाइड रिएक्टिव स्टेट रि एक्टिव स्टेट ठीक लिए स्पेलिंग और लेक्टिव बनाये इस लो मैं लिखा सब्सक्राइब इसको कैसे प्रवाइड करेंगे विल्कुल आसा तरीका है प्रवाइड लिखना है और इन्जेक्शन की आप चाहेंगे यहाँ पर जब आप इंजेक्ट करेंगे तब कोष्ट लिखकर आगे बढ़ना पड़ेगा मैं उल्मालान ऊहता है सब्सक्राइड और और इसको उन्जेक्ज करना है और यहां पर इंजट करते हैं और इंचिट करते हैं लिख़ा यहां पर आपको इंजेक्ट정न की लिखना है जोगी हमारा है कॉस्ट कि कि यहें हम पर अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते हैं जैसे कि यहां पर एक दिजै कीमत यह भी लिख सकते हां तो अब यह सब बीवेकर करें दिखा कि और यहां लिखके कानी еп है रिखने के था यहां पर यहां पर फेले कमेटी दीख हमें क्वाइटर। कि यूज़िंग डियाक्टिव स्टेट इंजह्च पूर यहां और अभी तक जैसे यूज कर दें थे विल्कुल वैसे ही price from कहां से यह एप से हैं और यहां पर आपको simply करना है लिखना कीमत कि इसको सेव किया सेव करने के बाद आप अगर इसको refresh करेंगा तब को यहां पर 100 दिख जाएगा यह कैसे काम किया देखिए हमने यहां पर पहले स्टेट बनाया है यह बनाया मैंने प्राइस नाम से और इस प्राइस को मैंने प्रोवाइड कर दिया इस कोस्ट इंजेक्शन यहां पर किया कीमत को मैंने प्रिुंट इंजेक्शन नाम कर दिए हैं किम्यां प्राइस कर दिए और यहां इस सेव कितले बाकी जगा refresh कर दे हैं और सब कुछ same बढ़िया तो इस तरीके से आप अगर कोई ref का यूज करके बनाते हैं तो उसको भी प्रोवाइड कर सकते हैं तो इसको आप प्रोवाइड कर सकते हैं फिर उसको वह किसी comment में यूज कर पाया हो और फिर मगों आपके से प्रैक्टिकल देखेंगे आगे अगे बढ़ते हैं और बाट करते हैं अवर डूओ आप अप्ले प्रोवाइड पर प्रोवाइड कर डेटा कैसे अपट लेपल प्रोवाइट से अवलेबल डू और इन दियाया या जा सभी कॉंपंड में ये अविलेबल रहे गा सभी कॉंपनेंट में किसी डिस्टन दिक किसी अइश्चटर की आउश्चतर नहीं है आता सभी कॉंपन इसको एक्सेस कर पाएंगे अग्द्टि यूजफूल होता है मगर फिर भी हम पर मैं आपको एक एक ज़रूर दिखाऊंगा कि एप लेबल पर प्रोवाइड को कैसे लिखा जाता है फिर इसको कैसे इंजेक्ट को यूज़ किया जाता है एक एक जांपल दिखाता हूं यह में लिखते हैं जादा तो इसमें पर उस सारे तरीके से आप यहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं यानि कि यानि कि डेट आप किसी वह तरीके कर दे सकते हैं इस ट्रिंग दे दिए नंबर दे दिया या फिर आपको यह पर सिंप्ली स्ट्रिंग मैं आपको दिखाया हूँ फिर नीचे अप.mount जो हमारा रहता आपने किसी भी component में तो इस एक्जम्पल के हमें आशात्ता पड़ेगी में डोड जेस की तो यहाँ पर आईए और इस कोट को तरह सा यहाँ पर लिख लेते हैं याद रहे कि यह सबसे नीचे रहना चाहिए नहीं कि प्रवाइड की नीचे रहना चाहिए और आपको सही तरीके से प्रवाइड काम नहीं करेगा यहाँ पर एक्चली मैं क्या करता हूं मैं यह एक बर comment करके पहले आप लिए रख देता हूं वहरन कि इसको अधान देता हूं है कि इसके बीच में प्रवाइड लिखना तो एप का यूज करना पड़ेगा आप प्रवाइड और फिर इसमें आप जैसे प्रवाइड करते हैं बिल्कुल वैसे करते जाहिए जैसे हमें एक वेबसाइट यह सभी के लिए सभी कामपेंट के लि अभी इस इंजेक्शन की वेबसाट का यूज करके आप किसी भी कॉमपेंट में इसको एकसे कर सकते हैं किसी भी कॉमपेंट में इसको दिखाता हूं किसी भी कॉमपेंट में अतलब कहीं भी आप यूज कर सकते हैं बड़ मैं इसको इंजेक्ट करेंगे इंजेक्ट करने के यहां पर हमारे इंजेक्ट का क्या नाम है वेबसाइट हमने वह लिख दिया इसको सेव कर दें अब यह वेबसाइट भी हमारा चलाएगा डेटा और फिर आप इसको यहां पर यहां पर यूज कर पाएंगे यहां पर पहले कमेंट करके लिख देता हूं मैं अप लेवल प्रो देते तो यहां पर वेबसाइट लिख देंगे तो यह अपर एक्सेस हो जाएगा और इसको रिफ्रेश करते हैं यहीं इस तरीके से आप इसको लिजिए आप यूजर में पर रख सकते हैं इसको दिखा सकते हैं आप यह अपर से सब कुछ कमेंट बहुत बढ़िया और यह ह अभी कोई काम नहीं रहे pigしま इसको कमेंट करते हैं ओ यह यह भी कमेंट करते हैं और तो य यह फिसको य। अप-डेटा दीया इसको यूजर करना चाहें विल्कुल वैसे अभी हमारा नेक्स्ट इसमें टॉपिक है प्रोवाइड एन इंजेक्ट में वरकिंग विथ रियक्टिविटी तुम लोग रियक्टिविटी के साथ कैसे काम करेंगे वह करने के वज़ा आपके एक फंक्शन दीजिए और उस तरी मतलब एक मैं को दिखाता हूँ कि यह क्या होता है लेकिन इसको यहां पर कैसे यूज करना वह देखिए इसमें जरूरत नहीं है गेस्ट की तो मैं यह क्लोज करता हूँ यूजर की भी यूजर क्या सकता पड़े यहां पर हम लोग वाकिंग विथ एक्टी वीटी इसको सेव कीजिए और यहां पर अपने आपहिं बना एम एक न्या कॉंब्ट्री गेस्ट्वन डॉस यहां नहीं इलिए फॉल देखे ऑं यहां पर यहां पर शिंपली जैसनल विटे लिखते हैं उसे लिखते हैं वह लिखा और यहां पर style जो हम लोग लिखते हैं बिल्क लोग लिख दिया तो यह हमने एक basic से बनाए हुआ है अभी हम लोग इसमें देख रहे हैं one को import करते हैं और इसको लिखते हैं और यहां पर तो यहां पर रहेगा तो यहां पर इस तरीक这 से समझ में नहीं लेकिन इतना मैं समझ मां गया कि यह एक app.view एक component है जिसका चाल्ड है user.view और user.view का चाल्ड है guest.view यह हमें समझ मां गया तो अब यह वर मैं वेब इक्वल रेफ लिखा और जिरो इसको सेव कर दिया अभी यह है ठीक और इसमें हम लोग क्या करते हैं एक बटन बनाते हैं तो यह user को मैं नीचे रखता हूँ इसको लोग डिस्प्ले करना चाहिए है count को तो हम लोग डिस्प्ले कर सकते हैं count लिखा तो इसी जगह पर है तो इसमें हमें कुछ भी काश करने का सकता नहीं है इसको सेव कर देते हैं तो मैं कहा देखेगा इसी का एक बटन बनाते है जो इसका वेल्यू इंक्रीज करेगा तो यहां पर एक बटन बनाते है जो बटन और यहां पर हम लिख देते हैं increase from app के अप लिख दिया अभी इसमें हमें इवेंट लगाना पड़ेगा जिसे कि हमारा यह इंक्रीज हो तो क्या करते हैं यहां पर क्लिक इवेंट बनाते हैं और इसमें में एक लेता हूं method यहां पर इंक्रीज काउंट यह बनाया नह सा concept है यह CLG किया यहां पर लिखते हैं increase count count call जिससे कि मैं पता चले कि हां हमारा यह function चला है यह नहीं चला है और simply count.value रहेगा इसको इंक्रीज करते हैं यहां पर क्लिक करेंगे यह हमारा इंक्रीज हो रहा है और यह हमारा चेंज हो रहा है क्लिक होने पर अभी क्या करना कि यह जो count 0 है यह मुझे यूज करना है गेस्ट 1.view में तो कैसे करेंगे इसको प्रोवाइट करना पड़ेगा फिर यहां पर आईए प्रोवाइट लिखिए और इसमें हम लोग दे देए हैं injection की count और इसमें देए है count यहां पर आगी और inject कर लेजए तो यहां पर इंजेक्ट कर लेते हैं अगर इंपोर्ट नहीं है तो इंपोर्ट हो जाएगा और यहां पर injection की है हमारा count और count में हमारा value चलाएगा जो भी रहेगा 0 है तो इनिशली हमारा चलाएगा अभी यह जो है यह मैं increase decrease करूंगा अपने इस templates तो देखेंगे कि यह होता है या नहीं होता है और यह सही तरीका है या नहीं है वह मैं देखने है तो हम लोग यहां पर आएंगे फिले इसको गेस्ट वन काउंट और यह इसको मैं चेंज करके करता हूं अप काउंट इसको सेव और इसको यहां पर आते हैं और यहां पर देखेंगे इसको रिफ्रिच किया इसे इसको रिफ्रिट और रिफ्रिट वहां इसको यहां चीक होना चाहिए जो कि ठीक है और सही काम कर रहा है इसका यह नेचर है यह हमारा क्या करने वाला है कि हम लोग अपने काउंट का विल्यू यहां है Gest1.view से Change करेंगे जो की Recommended नहीं है आपको अपना जो भी reactive state है जैसे कि अपने इस component से जहाँ पर इंजक्टर component होता है उस component से उसको मुटेट नहीं करना होता है लेकिन हम लोग करेंगे यहाँ पर आते हैं और button एक बनाएंगे यह बनाएंगे और आपर लिए रिख्ई, increase from गेस्ट One यह लिख्खा और यहाँ पर हम लोग एक क्लिक क्लिक और इसको रहल है handle क्या count है लिख्द हाँ सेिए तो handle count अभी है नहीं इसको में बनाना पड़ाए कर तो हम लोग यहां पर आएगे और handle count यह बनाएग bullish हो यहांद बनाएगे इनक्रीज काउट के लिए सब्सक्राइब कर सकता हूं यहांपर पेस्ट करतें कि इनक्रीज का नहीं है यह हैंडल काउट रहेगा और विकॉज यह भी रियक्टिव रहेगा तो डाट वैल्यू लागा करें इसको में करना अभी देखिए कि हमारा यह चेंज होगा यह नहीं होगा और होगा तो क्या होगा यहां पर आते हैं रीफ्रेश करते हैं दुनों ही जरो-जरो दिख़ए यहां से से चेंज करेंगे बहुत बढ़ी है यह हमारा हो रहा है यहां से चेंज करेंगे यहां से भी हो रहा है लेकिन यह रिकमेंड़ तरीकर नहीं है यहां पर कहा गया officially कि mutating count value from injected component यहां लों mutate कर रहे हैं injected component से count को यह we need to avoid this हमें यह नहीं करना चाहिए और यह आपका accidentally नहीं हो तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं आप अपने यहां जो प्रवाइड किया हुआ इसको प्रीड ओनली बना सकते है रीड ओनली जब बना देंगे तो इन्जक्टर component जो होगा इस तरीके से इसको मुटेट नहीं कर पायगा अब ही आप देखेंगे इसको यहम्रा मुटेट हो रहा है यहाँ पर क्लिक कर दें दोनों जगो चीन्ज होता है और यहां पर भी क्लिक करने पर दोनों जगए हमारा चीन्ज हो के हुए फिर यह जो प्रोवाइड थो क Α máquinas कि इसको कमेंट किजिए और यह जो आपको जो भी百व करेगा वेल्यू इसको Central लिग देना अभी यह जो हमारा इंज्टर थैप मतलब जो भीमार प्रोवाइड कर सकते हैं लेकिन जहाँ इसको इंजेक्ट किया जाएगा वहां से इसको मुटेट नहीं किया जाएगा इसको सेव कर दें और यहां पर यह रिफ्रेश्च कीजिए देखिए हमारा इंक्रीज फ्रॉम एप यह हो सकता है इसमें कोई प्रॉल्म नहीं है लेकिन अगर आप इसको मुटेट करने नहीं होगा आपको एरर मिलेगा कि सेट ऑपरेशन ऑन की वेल्यू फेल्ड टार्गेट इस द्रीड उनली तो यह इसको आवाइड करने का तरीका है द्हान में रखिएगा ताकि आप इसका बहता तरीके से यूज कर पाएं तो फिर सही तरीका क्या है कैसे करेंगे तो इसक इसको भी प्रोवाइडर के तुरु यहां से पास करेंगे रुसी का यहां पर यूज किया जाएगा रुसी के तुरू मुटेट किया जाएगा तो इसको रिड़ रहे देते हैं इसको मैं प्रोवाइड करते हैं कि मैं इसको पूरे खोड़ा देता हूं प्रोवाइड लिख जाएगा और यह चला जाएगा जहां भी इसको इंजेट किया जाएगा वहां पर तो हम लोग यहां पर आते हैं और इसको इंजेट करते हैं इसका नाम ने इंक्रीस कांँद कर आख का यहां एक handler है इवेंट के लिए तो इसको आप यूज्व कर सकते हैं कि यहां कहीं भी जैसे मैं सब कुछ बढ़िया है कोई एर नहीं आना चाहिए और यहां पर भी हमने इसको सेव करते हैं सेव करने के बाद अब यहां पर आई और इसको रिफ्रिश कीजिए यह इंक्रीज फ्रॉम एप यहां से तो हो गई अब यहां गेस्ट से यह सेवी होगा और बिना किसी वार्णिं यहां पर इससे होगा और यहां इसको मूटेट करने का तो यह आपका वार्किंग विथ रियक्टिविटी रियक्टिविटी के साथ कैसे वाक करना जब प्रोवाइड और इंजेट का यूज करते हैं तो यह पूरा इसका ठीक है तो अच्छे तरीकर से इसको यूज इतना डेफ्थ में जाने का श्रक्ता नहीं है लें यहैं आपको यह सीखेए को कहीं से हल्फ लने का श कटता न पढड़े आपको दिमाह सब्सक्राइब करके काम करें तो यह था वाकिंग विथ रेक्टिविटी एक और कॉंसेट हमारा है इसको मैं यहां से कर देता हूं इसको भी कमेंट कर देते हैं इसको भी कोई काम नहीं है और इसको भी हम लोग कमेंट कर देते हैं तो वाकिंग विथ रेक्टिविटी यह हमारा कॉंसेट यह wal working with reactivity if you are working in a large application with many dependency providers userith ring component that are going to be used by other developers. It is best to use Semble injection key to avoid potential collisions ES6 introduce a new Data 타pe called Sembles. Sembles are a very power fazer feature that allows us to mitigate the risk of name collision टेपलिक टिपिकली इन प्लागिंस एंड लैब्रेरिस तो यह सेंबल है हमें मिला ES6 में और उसी हम लोग यहां पर यूज करेंगे इसका यूज करके आप क्या कर सकते हैं अगर यहां पर यहां पर एक बनाओं कोई ब्यूज भी कुछ बनादें से मैं यहां पर एक बनाओं कोई भी कुछ बनाते हैं बनाया और X लिखा मैंने equal और यहां पर लिखा symbol ठीक और इसमें हम लोग value दे दिया है इसमें hello ठीक है यह फिर मैं पहले आपको string से दिखाता हूं यहां अच्छे समझ मैं लिखा const और X लिखा equal और यहां पर मैं लिखता हूं एक string रिक लिखते हैं हम लोग ठीक है लिख दिया अभी इसके बाद एक और लिखेंगे const y एक्वल और लिखते हैं हम लोग अब यह लिखा और इंटर्फर्स किया अब यह फिर हम लोग को इसमें शोल लॉग करते हैं कि अधर या नहीं है तो अगर आप इसको करेंगे तब हमें दिखता है यानि कि दोनों का वेल्यू यहां पर सेम माना जा रहा है यह जवाज क्रिट में किया रहा है इसी चीज को अगर आप सेंबल के साथ करते हैं मैं अब दिखाता हूं मैं कॉंस्ट लिखा और यहां पर ही लिखते हैं इक्वल यहां पर सेंबल लिखे और इसका यहां पर Hello लिखते हैं, लिखते हैं, इंटरप्रेस किया फिर कॉंस्ट और एक B लिखा इक्वल यहां पर सेंबल का S में क्या बटरल में लिख रहा हूं और सेम वही लिखेंगे हैं Hello, तो इस केस में भी क्या हना चाहिए, अगर मैं A और B को कम्पार करूं तो यह होना चाहिए देखते हैं यह होता या नहीं गंसोल डॉट लॉट लॉग और एक्वल एक्वल बी किया बी किया और इंटरपेस के देखें हैं देखें आपको यह फॉल्स दिखाई यहां भी हमने हैलो हैलो लगिया और एक साइक को कंपेर किया तो यह में ट्रू मिल गया वह यह दोर वेल्यूस जो है वह ट्रू सेम है तो ट्रू आ गया जब सेंबल के साथ आप वही काम करते हैं लो लिखा और यहां पर सेम नहीं माना जाएगा यानि कि सेंबल के अंदर में अगर कुछ भी आप लिखते हैं मनें कि कोई ऑबजेक्ट ही लिखा तो वह ऑबजेक्ट और सेंबल के नदर आपको एक दूसरा आप बनाते हैं सेम नाम के साथ वक्यू ना बना लें तो वह दोनों ऑब्जेट सेम नहीं माना जाएगा आपके पूरे एप्लिकेशन की में बात कर रहा हूं तो यह बेसिक कॉंसेप्ट है सेंबल का सेंबल को आप यूज नहीं कर सक खाए देगा तो इसका भी रहेगा बिस्क्रीप्शन एक है आपको नहीं दीखेंगा आपके वीपेस में और साथ में आप इसका डैयट ली यूज नहीं कर सकते हैं तो यह भी आपका होगा तो यह बेसिक चीजे हैं जैसे मैं आपको दिखा हूँ यहां पर अंसोल डॉट लॉग और यहां पर एक को हम लोग देखें तो हमें दिखाए देगा कि यह सेंबल हलो लिए हुए इसी को कर मैं अलर्ट यहां पर काम करेगा तो अगर मैं अलर्ट करवाता यह को तो यह हमारा हमें बता देगा कि यहां पर आप डॉम में इसको यूज नहीं कर पाएंगे अगर आपको यूज करना था आपको क्या करना पड़ेगा अलर्ट और ए डॉट टू स्ट्रिंग इस तरीके से लिखिए इंटरपेस कीजिए फिर आपको देखिए यहां पर आपको यहां पर आपको आपको बैस करना नजी है यह जाता है यह सेंबल का बदाया वा बहुत बहुत सारी लोगों ने इसको पढ़ा नहीं करना है यह है इसका सो थ्यान रखेंड यह basic concept symbol का इसी का यूज़ करेंगे विकॉस यह हमें unique देता है इसी हो जासे हम लोग इसका यूज़ करेंगे वियू जैस में तो यह पूरे application के लिए unique रहेगा इससे name collision आपका नहीं होगा ओकी सो यह है अभी हम लोग इसको कर देता है clear यहांसे जाले क्लियर हो गया यहां से भी कर सकता था मैं अभी हम लोग देखेंगे कि इसी का concept का यह तो हमने जावाज केट का concept देखा यह व्यू का इससे कोई लेन देना नहीं है और देखेंगे कि वाकिंग विद सेंबल कैसे करते हैं अपने कोड में यहने की इस प्रोवाइडर इं की नाम से एक फोल्ड हो बना है और यहां पर मैं एक फाइल बनाऊंगा जावा सिर्प का सारे कीज सेंबल कीज तो जैस फाइल बनाना है आपको और यहां पर आपको एक्सपोर्ट डिफोल्ट और माय इंजेक्शन की आप वैसे नाम अपनी मर्जी से कुछ भी लिख सकते ह इसमें कुछ भी नहीं दिया तो कलको कर एक और बना लिया जाए इस तरीके से यह वन कर दें और यह टू कर दें तो एक्सपोर्ट डिफोल्ट नहीं करना पड़ेगा विकास एक ही होता है बस ऐसे बता रहा हूं तो यह दोनों सेम नहीं माना जाएगा इवेन आपने यहां नहीं कहा जायेगा दोनों यूणि करेगा आपने आप में तो इससे वह जैसे इसका यूशिकर में एक ही कभी आपको दिखा रहा हूं इससे सबको समझ मायदा कि सेंबल की किसे काम करते हैं बट यहां पर आप मल्टीपल बना सकते हैं और हर एक यूणिक रहागा जिससे की पूरे अप्लिकेशन में नेम कॉलिजर नहीं होगा सब्सक्राइब की बनाने के बाद आपको क्या करना है एक और कॉंपर बनाते हैं तो इसका नाम रखते हैं गेस्ट टू डॉट व्यू हम लोग सेम में बना सकते हैं बट मैं अलग बना रहा हूं बिकास मैं चाहता हूं क गेस्ट टू में बना है दिखने सेम्बल की और इसमें में देना है स्क्र बगार है जो कि मैंने मिस्किया अभी स्क्रिप्ट जो है की जो है यह हमारा एक प्रॉड़ाइडर बनेगा इन्जेक्शन की बनेगा जिसे की हमारा यह की कि सी ओड़ीजन नहीं हो यह यूनिक रहे याम नाट आ देता है पिले इस घ्रिश को मैं यूजर में लेकिता हो जिसे की हमारी क्या हो जिसे की यह D necessity met am i है तो यहां पर कीज देते हैं और उपर वाला कमेंट कर देता हूं च्छिंप कोई काम नहीं है और यहां पर आना है और खेस्ट टू इंपॉर्ट हो जाएगा सेव करते इंपोर्ट हो गया तेक सकती इंपॉर्ट होगा उसेव में अभी कर देती हैं कीध हैं गस्ट टू से गरेंगे तो यह सका चैल्ड है ओर अब यह करेंगा इस कीका तो इस की तोर पर जिसे कि पूरे प्लिकेशन इंयार यूउं करेंगे तो लिखेंगे खुर्वार्ण व्हलूं हुआ नियुश करके भी हमारे उसमें भी प्रेडी रहेगा वो भी यूनिक ही माना जायेगा तो आते हैं और यहां पर दिखाता हूं मैं आपको यहां पर मों क्या देख रहे हैं working with sample key यहां पर आइए working with symbol keys और एक key हमने बनाया हुआ यह ध्यान में रिख्येगा my injection key यहां पर आए और यहां पर लिखते हैं provide प्रवाइट लिख्खा और यहां पर मों क्या लिखते थे injection key और फिर दूसरा होता था वेल्यू तो इंजेक्शन की यहां पर लिखेंगे क्या my injection क्यों नहीं आ रहा भाई यह auto import क्यों नहीं हो रहा गभुए कशच अब करेंडर तो करेंगे इंपोर्टर नहीं पड़ेगा तो स showcase स्लस्लीटी जर्श इंग्षन दानता च्AUDA एक कोई न यहां लेखनां पेड़ेगा कि मई इंजेक्शन की यह लिखा इसकोमें इंपोर्ट करना पढ़ेगा तो इंपर्ट कहां से करेंगे इंपोर्ट माय इंजेक्शन की बताइए आनी रहा पूरा लिखना ही पड़ेगा मुझे लिखा सेव किया अभी यह जो हमने यहां पर की बनाया वा उसको पहले हमने इंपोर्ट किया अब हमने इसको कर दिया यहां पर इंजेक्शन की के तोर पर लिख दिया अपनी मजी से कोई भी नाम लिख सकते थे अभी इसका वेल्यू लिखने के बार यह जिसमें लोग ऑब्जेक्ट लिख देते हैं कोई अगर आप स्ट्रिंग भी लिखेंगे तो भी चलेगा बट स्ट्रिंग लिखने का फाइदा यहां सकती है जिसमें काट है और प्रोडक्ट अब कल को वाइए कोई और नक्षोण की यहां से बनाया जाता है कुछ इस तरीके से वन जीजा गया तो यह न रहेगा और इसी जीको गत सेम कोपी करके बेस्ट करके और यहां टू कर दिया जा सिरु है तो यहांपर आपका का 충청 पर प्रोडक्ट फिर भी यह सेम जिम कॉलिजन नहीं करेगा विकास यह अलग चीज़े और यह इसका वेल्यू यूडिक रहेगा और इसका अपना वेल्यू यूडिक रहेगा जैसे यहां पर हमने यह यहां पर लिखा हुए ब्रेकेट के अंदर में यहां पर वेल्यू था फिर यहां पर यहां पर करना है तो यहां पर पहले इंपोर्ट करेंगे किसको इंजेक्ट ओके हमें लिखना पड़ेगा प्रैकेट के अंदर में कर लिए अपन कर लिए लिए प्रॉम लिख दिया मैंने व्यू और उसके बाद हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा यूटिलिटी से इसको यहां पर पेस्ट कर देते इंद्वाद को इसको निगा और यहां पर नाम लिए कोई भी नाम लिख सकथे मगटेट लिख दिया एकाल और अपका नाम है इंजेकशन की क्या है यह कोपी कीजिए और यहां पर पेस्ट कर दीजिए इसको सेव करते हैं उसके बाद यह हो कि अभी आपको इंजेक्टेट में यह आपजेक्ट परका पूरा जानी कि इसका जो वेल्यू है यह वेल्यू काड़र प्रड़क्ट यह मिल जाएगा आप उन दोनों को प्रेंट कर हरकि क्या कह रहा है कि यह कह रहा है की हिदिटी यहां से मिल न है रहा है कोंई इसको एक हो डाए को बाहार आकर पड़ेंग कम बाहार आकर करना पड़ेगा उसका से एक अभी हाँ से रिफ्रिश करते है और इसमें एकवर कर आरल को अन्कट सिंटैक्स अर्रु इल्यृत्य यहाँ पर आते हैं और रिफिर्श करते हैं और पूरा का यहाँ पर आते हैं और रिफिर्श करते हैं पूरा का पूरा आपको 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 यूस करना है जैसे कि मैं आपको पताया कि यह हमारा यूनिक है तो नेम कॉलिजन नहीं होगा अगर मैं कल को यहाँ से एक और की बनाओ और सेम वेल्डू रखकों फिर भी हमारा पूरा अप्लिकेशन के लिए वह यूनिक ही रहेगा नेम कॉलिजन नहीं होगा नेम आपका सेम रहे है फिर यहाँ यहाँ पर जब्ली लिखेंगे होगा की इसको कैसे यूस करना है विवर फिर से बता देता है विए काफी सरे एर इसको वेल्डू ने डिस्क्रिप्शन बोलते हैं तो सेम रहे है फिर भी हमारा यह जो रहेगा यह यह निक रहेगा नहीं कि अलग अलग हमें रहेगा जो हमने भी फॉल्स करके देखा हुआ था तो यह हमने क्रेट करने के बाद यहाँ पर आपको इसको इंपोर्ट कर लेन है वैसे इंजेक्ट कीजिए और फिर अपडेट अक्सेस कर सकते हैं यह हमारा वाकिंग विद सेंबल की जो यहां पर इंपोर्ट करना जरूरी है यहां पर पर प्रोवाइड किया की को तो यह की अपने आप यहां पर चलाएगा जिससे नॉर्मल यहां पर इसको जलिया है तो और स्टेट मेरेज अब बहतर तरीके से कर पाएंगा अपने व्यू जैस के अप्लिकेशन में थोड़ा सा मैं इसको ठीक कर देता हूं अपने में इसको कमेंट करते हैं यहां से और शुरू से शुरू कर देता हूं यहां से करने और यह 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 नहीं प्रॉप इसको क्लोज कर देता हूं और इसको कमेंट करते हैं सो क्लोज गया इसमें कोई अशर नहीं पड़ेगा यहाँ पर आते हैं और इसमें से यह हमले लोगों हायलेट करना पड़ेगा और यह यह इंजेक्ट हायलेट करना पड़ेगा यह वाला बस अब हम रहा यह दिखना से एक बेसिक यह था हमारा क्या प्रोवाइड और इंजेक्ट की कैसे यूज़ करना है सारी चीव मैंने को बहुत देटिल में बता दियें आप इसको चेटल के स्यूज़ कर पाएंगे और आपने ठीकती समझा है तो इस वीडियो को देखने के लिए आसका बहुत-बहुत तैन्यवाद